शॉर्ट बॉल पे ये शॉट कौन खेलता है यार? अगर मैं होता ना बस बॉल को देखता और शानदार।
खुद को एक्सपर्ट समझते हो तो खेलो Playerzpot पर लोएस्ट एंट्री फी में।
इस गेम में फाइनेंशियल रिस्क है और लत लग सकती है। कृपया ज़िम्मेदारी से खेलें और अपनी रिस्क पे खेलें।
नमस्कार, गुड इवनिंग, मैं हूं Vikrant Gupta. आज का पहला दिन पूरी तरह भारत के नाम रहा। अब देखिए, भारत ने 300 रन बनाए हैं, 6 विकेटें गिर गई हैं, लेकिन Rohit Sharma और उसके साथ Ajinkya Rahane, इन दोनों की साझेदारी ने भारत को सबसे मजबूत स्थिति में पहुंचा दिया है। ये टर्निंग विकेट है, आपने देखा नहीं तो आप अभी देखेंगे। गेंद कोबरा की तरह घूम रहा है और जब गेंद कोबरा की तरह घूमता है सामने वाली टीम के लिए आसान नहीं होगा। पहले दिन अगर ये हाल है तो दूसरे, तीसरे और अगर मैच चौथे दिन जाता है तो आप अंदाजा लगाइए। लेकिन भारत ने 300 रन बनाए एक दिन में, और वो Rohit Sharma की शतक की बदौलत 161 रन। जब Rohit आउट हुए तो टीम का स्कोर था 248। अंदाजा लगाइए 248 में 161 सिर्फ Rohit Sharma लगा गए थे। उससे पहले भारत की 3 विकेटें गिर गई थी जल्दी, लेकिन Ajinkya Rahane ने 67 रन बनाए। उनकी और Rohit Sharma की जो एक सौ बासठ की पार्टनरशिप थी उसने भारत को पहले सेव किया और उसके बाद शायद वहां पहुंचा दिए जहां पर ऋषभ पंत कल आकर अगर एक डेढ़ घंटा और खेल गए तो भारत पौने चार सौ, चार सौ तक पहुंच सकता है और ये रन यहां पर काफी हो सकते हैं। मेरे साथ सनी भाई हैं और सनी भाई चेन्नई से, मुझे लगता है सनी भाई सीधा सीधा आप कमेंट्री कर कर ही आए हैं। टाई अभी भी लगी हुई है और आपके चेहरे पर हालांकि थकान दिख रही है लेकिन खुशी भी दिख रही है कि फाइनली भारत की वो बैटिंग देखने को मिली जिसकी दरकार थी इस पूरी सीरीज
जी हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने।
में। Rohit Sharma 248 रनों पर जब विकेट गिरा, अगली ही ओवर में भले कि रहाणे भी आउट हो गए लेकिन 161 रन बना चुके थे। सनी भाई, सवाल आपका कट गया, जवाब कट गया आपका। आज जो बैटिंग की है Rohit Sharma ने और Ajinkya Rahane ने, शायद England भी जानता है कि इस विकेट पर भारत ऑलरेडी 300 बना चुका है और विकेट बेहतर नहीं होगा, खराब ही होता जाएगा। साढ़े तीन सौ, पौने चार सौ काफी है।
हाँ बिल्कुल, देखिए, हाँ बिल्कुल, देखिए पिच ऐसी है कि तीसरे चौथे दिन पर यहाँ पे बल्लेबाजी करना बड़ा बड़ा मुश्किल होगा, मुश्किल काम होगा, क्योंकि गेंद घूम रही है, थोड़ी सी उछाल ले रही है, कभी कभी नीचे भी रहती है, तो तीसरे चौथे दिन पर बैटिंग करना बहुत मुश्किल होगा।
आपके लिए आपके Rohit Sharma.
और इसीलिए ये जो पारी Rohit Sharma ने की है और उसकी जो साझेदारी थी एक सौ बासठ रन की साझेदारी Ajinkya Rahane के साथ जो थी, उससे भारतीय टीम को एक अपर हैंड दे दिया उन्होंने।
कमाल की पारी, कमाल का शतक। इस जश्न में सारे सवाल धुल गए, सारे शक गए।
और जैसा अगर अगर कल आधा घंटा भी या, या एक घंटा भी ऋषभ पंत चले और तो फिर पौने चार पौने चार सौ चार सौ तक अगर स्कोर हो गया तो फिर England इस गेम में वापसी नहीं कर सकती।
Rohit की ये तीन अंकों की पारी जब आई तब भारत का स्कोर सिर्फ 147 रन। सोचिए किस प्रचंड तरीके से Rohit ने England को पीटा।
सनी भाई, Rohit खास तौर से जिस तरह उन्होंने शुरू किया, वो कहते हैं ना कि आप कंडीशंस को बेहतर पढ़ लिया था। सुबह पहली गेंद खेलते अंदाजा हो गया था कि यहां पर जितना मैं नई गेंद पर रन बना लूं उतना मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और उतने ही रन चलते भी रहेंगे, लेकिन वो किसी वक्त रुके नहीं, कोई भी खराब गेंद उन्होंने छोड़ा नहीं।
देखिए, वो जानते थे, अनुभवी खिलाड़ी है, वो जानते थे कि जो बंदा सेट है उसको कैरी ऑन करना है, क्योंकि अगर आप एक खराब शॉट खेल के आउट होते तो फिर फटाफट दूसरी विकेट जाती है।
को अटैक पर लगाया। रोहित ने अटैक शुरू कर दिया।
हमने उनकी विकेट के बाद में अगले ओवर में Ajinkya Rahane की विकेट देखी थी और चेतेश्वर पुजारा आउट हो गए, एक अगले ओवर में विराट कोहली आउट हो गए।
मतलब मुश्किल पिच पर अपने स्पिनरों का ये हाल देखकर England
तो ये हमेशा क्रिकेट में होता रहता है कि वन गेट्स टू, और इसी की वजह से वो जानते थे कि जो साझेदारी है वो जितनी लंबी हो उतना भारतीय टीम के लिए फायदा होगा। और बिल्कुल मतलब सोच समझकर जिम्मेवारी से उन्होंने आज बैटिंग की। बहुत कम ऐसे वो खुद को जो अच्छे शॉट लगते हैं वो बहुत कम उन्होंने खेले। जब कभी ऊपर से मार रहे थे तो सोच समझ कर मार रहे थे, मतलब शॉट सिलेक्शन उनका जो था बहुत ही बेहतरीन शॉट सिलेक्शन था आज।
और साथ ही साथ मदन जी, Ajinkya Rahane, मतलब 100 तो दिख गया है, 161 रन दिख जाते हैं बोर्ड पर। कभी कभी क्या होता है ना, 60, पैंसठ, छप्पन, सड़सठ रन ये दिखते नहीं, लेकिन वो रन भी सोने से कम नहीं थे, क्योंकि अगर रहाणे उस वक्त आउट हो गए होते या ये पार्टनरशिप ना होती तो भारत कितने रन नहीं बनने थे, और वो भी एक दिन में 300 बने।
हाँ बिल्कुल, देखिए Ajinkya Rahane ने बहुत अच्छी पारी खेली, क्योंकि देखिए पार्टनरशिप में जब आप खेलते हैं तो उन उन रनों की वैल्यू भी थोड़ी सी अलग होती है, क्योंकि उस वक्त India, इंडियन बैटिंग को एक पार्टनरशिप चाहिए थी। पहली पार्टनरशिप जो हुई है पुजारा और Rohit Sharma के साथ 85 रन, उसके बाद 161 की जो पार्टनरशिप हुई, उससे भारत का जो टोटल है 300 रन के करीब पहुंचा है। और मैं समझता हूं कि रोहित ने जैसे विकेट टर्न कर रहा था और जैसे आ, उन्होंने बैटिंग की है, कमाल की उन्होंने बैटिंग की है। मैं समझता हूं कि ये मैं, ये उनका हो सकता है कि बहुत बहुत बड़ा शतक हो और मैच विनिंग शतक होगा ये, क्योंकि इस जैसे टर्न कर रहा है बड़ा मुश्किल है England के लिए कि आ, इस विकेट के ऊपर बैटिंग करना।
जी
पर यह है कि पहला टेस्ट मैच उन्होंने खेला हुआ है टर्निंग track पे, देखते हैं कि इस टेस्ट मैच में वो कैसे बैटिंग का प्रदर्शन करते हैं।
सनी भाई, उस विकेट में और इस विकेट में फर्क है, उस विकेट और इस विकेट में बड़ा फर्क है। वो तो आज गेंद पहला जब गिरा है, रफ में गिरता है या फिर मिट्टी उड़ती है, उससे पता चल जाता है। आ, थोड़ा सा मुझे ये भी हैरानी हुई कि जब आ, बल्लेबाज आपके खेल रहे थे, खासतौर से एंड में जब ऋषभ पंत भी खेल रहे थे, इवन जो रूट का बॉल पड़कर चढ़ रहा था, सिली पॉइंट नहीं रखा था। अब अगर हम England की बल्लेबाजी की बात करें, कहीं ऐसा तो नहीं कि हम, हम उन्हें दोबारा से अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं? भाई वो भी तो 578 बनाकर आए हैं, कहीं हम ज्यादा अंडर एस्टिमेट तो नहीं कर रहे हैं उनको?
शायद क्योंकि जिस तरह से ये पिच घूम रही है तो ऐसा लग रहा है कि शायद हमने थोड़ा सा अंडर एस्टिमेट किया है। देखिए, जो रूट और बेन स्टोक्स उनके जो दिग्गज खिलाड़ी है उनको जल्दी आउट करने की जरूरत है, क्योंकि अगर उनको जल्दी आउट नहीं किया तो वो भी जैसे कि रहाणे और Rohit Sharma की पार्टनरशिप थी वैसे उनकी भी पार्टनरशिप बन सकती है, और अगर उनकी की पार्टनरशिप बन गई तो फिर England की टीम भारतीय टीम जो भी स्कोर करेगी उसके नजदीक आ सकती है।
हो सकती है, बिल्कुल हो सकती है,
देखिए, कम से कम सौ डेढ़ सौ का लीड लेना जरूरी है भारतीय टीम को, क्योंकि उससे अगर उनकी दूसरी पारी में भी अगर वो जल्दी आउट हो गए, 200 में जल्दी आउट हो गए, फिर भी चौथी पारी में England को 350 रन करना मुश्किल होगा।
बिल्कुल।
सही बात है। और कभी-कभी तो यह भी होता है कि चौथी पारी में इन कंडीशंस में डेढ़ सौ, पौने दो सौ, दो सौ रन भी मुश्किल होती है, लेकिन चौथी पारी खेलने से पहले भारत को दूसरी और तीसरी पारी खेलनी है। सनी भाई, जब मैं स्पिनर्स की बात करता हूं, शायद पिछले मैच में कुलदीप खेले होते, नतीजा कुछ और होता, पता नहीं, लेकिन कुलदीप यहां पर खेल रहे हैं।
Class player.
लेकिन जिस तरह की ये विकेट है, जिस तरह की ये विकेट है, यहां पर कुलदीप यादव या फिर अश्विन और अक्षर पटेल ज्यादा डेंजरस कौन?
देखिए, ज्यादा डेंजरस मुझे लगता है कि अश्विन और अक्षर पटेल। अक्षर पटेल अश्विन से भी शायद ज्यादा डेंजरस हो सकते हैं, क्योंकि उनकी जो गति है, क्योंकि देखिए वो लंबे कद के हैं और वो मतलब उनका हाथ ऊपर से आता है तो उनको फ्लाइट देने की कोई जरूरत नहीं, और वैसे भी तो वो फ्लाइट बॉलर है नहीं, वो बड़े एक्यूरेट बॉलर है।
थोड़ा तेज का,
और जिस तरह से ये गेंद घूम रही है, जैसे हमने जो रूट की गेंद गेंदों को देखा कि जिस तरह से घूम रही थी, तो उसी तरह से अगर अक्षर पटेल की गेंदें घूमने लगेगी तो फिर England के बल्लेबाजों को, को खेलना बड़ा मुश्किल होगा।
चल
तो ऐसा लग रहा है कि जैसे पहले पहले घंटे में विकेट देखी, ऐसा लगा कि ये विकेट मेड टू ऑर्डर थी अक्षर पटेल जो डेब्यू कर रहे हैं। तो अगर उन्होंने अच्छी गेंदबाजी की तो मैंने समझता हूँ कि England भारत के नजदीक पहुंच सकती है।
सही बात है सनी भाई। कभी कभी क्या होता है, साढ़े नौ बजे जो पहला गेंद गिरता है उससे पहले होता है कि नौ बजे जो सिक्का उछलता है वो क्या कर रहा है। और सिक्का भी इस बार चूंकि भारत के लिए सही गिरा, आपने पहले बैटिंग कर ली ऐसी कंडीशंस में, तो जैसे जैसे आप आगे जाएंगे आप देखेंगे विकेट डिटेरियोरेट करेगा। स्पिनर्स आपने तीन खिलाए हैं, लेकिन पहला सेशन अगर भारत कल पहला सेशन जीतता है तो अगले दो सेशन जीत सकता है, क्योंकि पहले सेशन में भारत को सत्तर अस्सी रन और अगर मिल गए और ऋषभ पंत खेल गए तो फिर भारत सबसे पहले उस जोन में चला जाता है जहां पर England पर प्रेशर बढ़ेगा। लेकिन टेस्ट मैच हमेशा हिलता कब है? दूसरे दिन, तीसरे दिन। मजा आएगा कल। कल शाम को आपसे मुलाकात होगी आज तक पर। इसके साथ थोड़ी देर बाद रात आठ बजे हमेशा की तरह आज का एजेंडा हमारे यूट्यूब चैनल sports tak पर आप भी आइए और आप अपने सवाल भी पूछिए और आप ही बताइए ना कि भारत सेफ है, भारत जीता कि नहीं जीतेगा।
sports से जुड़ी किसी भी अपडेट के लिए sports tak को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।